हाय, कैसे हो आप लोग? आई होप सब ठीक होंगे। तो मैंने ये स्वेटर का आधा हिस्सा तो फ़र्स्ट भाग में डाल दिया था, अब मैं सेकंड भाग बना ली हूँ। तो ये मैंने पूरा कर लिया। मैंने फ़र्स्ट भाग में आपको सिर्फ डिज़ाइन बताया था, ये भी मैंने बाजू में बताया था डिज़ाइन कि मैं किस तरीके से डिज़ाइन डाल रही हूँ। तो ये फर्स्ट भाग में डाल चुकी हूँ। तो बाकी मेरा प्लेन था तो मैंने प्लेन अभी सेकंड भाग में दिखा रही हूँ ये कि बाकी मैंने प्लेन बनाया। ये उल्टी साइड से बिल्कुल प्लेन है स्वेटर और सीधी साइड से ये डिज़ाइन वाला मैंने पहले बना लिया था और बाजू में सिखाया था मैंने कि ये डिज़ाइन कैसे डलेगा। तो इस तरीके से ये बना है। तो अब मैं इसका गले का बताती हूँ कि गले में मैं वही अपने नब्बे से चौरानवे फंदे तक मैं गले में उठाऊंगी। और यहाँ पे मैंने एक कट वाला गला बना रखा है यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं ना बटन लगाऊंगी ना कुछ खुला रखूँगी। यहाँ पे मैंने छः फंदे घटा लिए थे। अब मैं यहाँ से फंदे उठा के ला रही हूँ। मैं इस कोने में से फंदे उठाऊंगी और ऐसे। तो मैं आगे पहले फंदे उठा लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। तो अभी मेरे पास ये दस नंबर की सिलाई लगी है तो मैं इसी से ही फंदे उठा रही हूँ क्योंकि इसमें मेरे फंदे हैं पीछे। तो यहाँ पे मैंने धागा जोड़ रखा है। तो ये एक फंदा उठा मेरा, एक फंदा तो मेरा इधर का है, मैंने धागा जोड़ने के लिए करा था। अब यहाँ पे मैं पांच फंदे उठा लूँगी, इसको लगा के पांच फंदे, इसको भी गिनूँगी। जो ये मैंने एक, दो, दो फंदे हो गए, ये तो मेरे यहाँ पे आएगा बॉर्डर के साथ। तीन और ये चार और यहाँ पे पाँच, पाँच फंदे उठाऊंगी मैं यहाँ पे। अब ये छः फंदे जो मेरे घटे हुए थे, ये छः फंदे मैं उठा लूँगी पहले। तो यहाँ पे होल आएगा तो मुझे ज़रा थोड़ा सा यहाँ पे इस तरीके से फंदा उठाना पड़ेगा। तो यहाँ पे मेरे छः फंदे उठ गए, छः फंदे उठे हैं, वो सॉरी पाँच फंदे उठे हैं। फिर एक दो तीन चार पाँच छः, छः फंदे मैं यहाँ पे उठाऊंगी तो छः मेरे इधर उठ गए और छः ही मैं उस साइड को उठा दूंगी इस तरीके से। अब यहाँ पे मेरे फंदे उठ गए। अब मैं इस किनारे के फंदे उठा लेती हूँ पहले। तीन चार तो यहाँ पे मेरे अट्ठारह फंदे हो गए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। नौ दूनी अठारह। छः फंदे इधर उठे, छः बीच में, छः इधर। अब मैं यहाँ गले के फंदे उठाऊँगी। अब गले के बॉर्डर के लिए फंदे उठाऊँगी यहाँ से। ये तो मेरे आगे साइड जो बटन हॉल के, होल के साथ आएगा जो तो बटन काज बटन पट्टी के साथ जो आएगा वो वाले फंदे उठाए थे। लेकिन उसमें मैं काज बटन नहीं लगाऊँगी, खुला रखूँगी। तो मैं आगे आगे दिखाऊँगी कि किस तरीके से बन रहा है। तो मैं पहले ये फंदे उठा लेती हूँ। टोटल मैंने नब्बे से चौरानवे फंदों के बीच में उठ, उठाने हैं मुझे फंदे। तो मैं देखती हूँ मेरे कितने फंदे उठ जाएँगे। नब्बे भी उठ जाएँगे तो काफ़ी है, नहीं तो नाइन्टी फोर फंदों का तो गला बिल्कुल सही बैठता है बच्चे के लिए। अगर नब्बे फंदे भी उठ गए तो मैं पहले इनको बना लेती हूँ, उठा लेती हूँ, फिर आगे दिखाती हूँ कि कितने फंदे उठे मेरे टोटल। बाकी जो मेरे पीछे हैं वो सारे ही रहेंगे, उनको कम ज़्यादा कुछ नहीं करना है। तो फंदे मैं उठा के ले आई तो यहाँ पे मैंने अट्ठाईस फंदे उठाए हैं, अट्ठाईस इधर उठाए हैं, अट्ठाईस इधर उठाए हैं और बत्तीस फंदे मेरे पीछे हो गए हैं। तो अब इतना काफ़ी हो जाएगा मेरे ख्याल से। तो मैं अभी आगे बनाऊंगी। तो अब ये गले की साइड आ गई मैं, तो यहाँ से मैं पहले एक सिलाई तो बना के ले जाऊंगी, तो अगली सिलाई में मैं इनको बंद कर दूंगी। तो अभी मैं सिर्फ इनको बुन के ले जा रही हूँ, एक सिलाई प्लेन बना के मैं इनको उल्टा बना लूँगी, उल्टे फंदे बना लूँगी। ये ये सारे मैं सारे टोटल जो जितने भी फंदे हैं मेरे पास, मैं सबको उल्टी सिलाई बना लूँगी। एक उल्टी सिलाई लगा के लाती हूँ पहले सारे में, फिर दिखाती हूँ आगे। अभी मैंने उल्टी सिलाई में फिर एक एक दो दो फंदे और बढ़ा ले, तो मैंने तीस तीस फंदे कर लिए दोनों साइड, तीस तीस साठ और बत्तीस पीछे हैं, नब्बे दो बयानवे फंदे हो गए मेरे। अब मैं यहाँ पे अठारह फंदे बंद कर दूँगी। अब जो गले के लिए जो आगे है तो अब फिर मेरे सीधी सिलाई, अभी तो मैंने गोल सिलाई में उठा रखा है, फिर दो ही सिलाई से मेरा बन जाएगा। तो अभी देखो ये अठारह फंदे मैं बंद कर दूँगी, थोड़ा टाइट घटाऊंगी कि गला उठे ना ऊपर को। तो एक फंदा घट गया, दो, अब जब तक अठारह फंदे न घटे, अभी मेरे छः फंदे घटे हैं। सात, आठ तो पहले फंदे घटा लेती हूँ, फिर बताऊँगी। तो फंदे मैंने घटा लिए, देखो कुछ इस तरीके से दिखेगा ये। ये, अब यहाँ पे आप अगर एक बटन लगाना चाहो इधर तो एक लुप्पी बना सकते हो। तो ऐसे बुनते हुए ही आप एक लुप्पी यहाँ पे बना दोगे। तो देखो कैसे हर बार एक फंदे को ही बार बार बनाओगे तो एक लुप्पी मैं भी बना के रख लेती हूँ। अगर गला बड़ा होता है तो एक छोटा सा बटन लग जाएगा। तीन, चार, इस तरीके से पाँच छः बारी बना लिया मैंने। तो इसमें बड़ा बटन तो अच्छा नहीं लगेगा, छोटा ही बटन लगाएँगे। चलो एक बार और बना देती हूँ। तो इस तरीके से अब मैं इस फंदे को, इस फंदे को एक साथ घटा दूँगी नीचे करके, तो यहाँ पे ये लुप्पी बन जाएगी। तो मुझे करना क्या है, पहले यहीं पे ले जाऊँगी इसको और इस तरीके से इसको घटा दिया मैंने और इस फंदे को और घटा दूँगी बस। बाकी अब मैं दो सीधा दो उल्टा बना के ले जाऊँगी सारे। तो अभी मेरे दो सीधे चले जाएँगे ये। अब जैसे मैंने बॉर्डर में डाला है दो सीधा दो उल्टा, तो उसी हिसाब से दो सीधा दो उल्टा बन के बॉर्डर बना लूँगी मैं। तो ये इस तरीके से देखो लुप्पी भी बन गई साथ में, अलग से बनाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और एक छोटा सा बटन लगा लो, अगर खुला लगता है, नहीं लगता तो कोई बात नहीं, सो के लिए भी अच्छा है बच्चों का, तो जितना भी सजा लो। तो अब मैं इनको पहले दो सीधा दो उल्टा बना के ले जाऊंगी, बॉर्डर बनाती हूँ, फिर आगे दिखाती हूँ। तो मैं यहाँ तक ले आई, देखो दो सीधा दो उल्टा बना के यहाँ तक। अब मैं यहीं से वापस होती जाऊँगी, यहाँ से ऐसे, क्योंकि आगे तो मेरा फंदे घट गए, लुपी बन गई, बाद में बटन लग जाएगा। अब मैं ग्यारह नंबर की सिलाई लगा रही हूँ, अभी मैंने दस नंबर से ही उठाया था। अब मैं इसको इस तरीके से बस पलट पलट के इसी तरीके से बना के लाऊंगी। तो ग्यारह नंबर की सिलाई से बना रही हूँ। अब स्वेटर मैंने दस नंबर से बनाया था, अब बॉर्डर मैंने ग्यारह से बनाए थे, तो उसमें फंदे थे इसलिए मैंने दस से ही उठा लिया था, लेकिन अब मैं ग्यारह से बना रही हूँ। तो अब एक पहले गले का बॉर्डर बना लेती हूँ, फिर स्वेटर तैयार।
तो इस तरीके से पहले बना लेती हूँ अभी दो सीधा दो उल्टे का बॉर्डर। तो देखो गला मेरा बन गया, बहुत ही सुंदर लग रहा है। यहाँ पे ये लुप्पी बना रखी है, यहाँ पे एक बटन भी लगा सकते हैं। और गोल गला अब की बार मेरे 92 फंदे हैं ये, तो इसलिए थोड़ा कम मैंने फिर कोशिश भी नहीं करी ज़्यादा, क्योंकि यहाँ खुला है। तो अब मैं ये फंदे बंद कर लेती हूँ पहले। देखो कितना सुंदर सा लग रहा है, आप आराम से बना सकते हो। आप पूरी वीडियो देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैं किस तरीके से बताती हूँ। और आप कमेंट ज़रूर करिएगा और लाइक ज़रूर करिएगा, और सब्सक्राइब नहीं करा होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करिएगा। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगती हैं आप ज़रूर मुझे बताइएगा कमेंट करके। मैं हर किसी का कमेंट पढ़ती हूँ, जो भी मुझे कमेंट करते हैं मैं उनको रिप्लाई करती हूँ। दोबारा बनाने के लिए बोलते हैं, मैं दोबारा बना के भी दिखाती हूँ। तो मैं यहाँ पहले फंदे बंद कर लेती हूँ अब। तो मैंने ये ग्यारह नंबर की सिलाई से बना लिया। अब मैं इसको यहाँ से बंद करना शुरू कर दूँगी और स्वेटर तैयार हो गया। अब मेरा जो फंदा जैसा है सीधा है तो सीधा ही बुन के घटाती हूँ मैं, और उल्टा है उल्टा बुना के घटाती हूँ। ये दो फंदे उल्टे हैं, ये दोनों फंदे मैंने उल्टे बुन दिए, फिर धागा पीछे कर दिया। फिर दो फंदे मेरे सीधे हैं, दोनों फंदों को सीधा बना के फिर घटा दिया, फिर दो उल्टे। तो इसी तरह से, और बहुत टाइट भी नहीं करना, बहुत ढीला भी नहीं रखना, तो ठीक ठीक हाथ रखिएगा अपना। जब भी आप बनाते हो स्वेटर तो फिर बिल्कुल फिटिंग बैठता है, कोई झोल नहीं आता है और अच्छा भी दिखता है। सफाई से स्वेटर कैसे भी बना हो, अगर बॉर्डर गला उसका बहुत अच्छा बना हुआ है तो स्वेटर की बहुत अच्छी फिनिशिंग लगती है, उसकी सोई गले से होती है। तो स्वेटर चाहे कैसे भी डिजाइन डला है, कैसे भी कलर का बना है, लेकिन गले की फिनिशिंग अच्छी सी करनी चाहिए तो तभी स्वेटर अच्छा दिखता है। तो अभी मैं पहले इसको फंदा बंद कर लेती हूँ, फिर मैं दिखाती हूँ आपको आगे। तो एक बटन लगाऊंगी इसमें, देखो इस तरीके से ये ये मैंने नौ सिलाई का गला बनाया, ये उल्टी सिलाई लगा के नौ सिलाई का गला बनाया, दसवीं सिलाई में मैं बंद कर रही हूँ। तो आप भी इसी तरीके से बनाएगा। तो मेरा गला देखो बन गया, स्वेटर मेरा तैयार हो गया। अब इसमें मैंने एक बटन लगा लिया, तो बटन मैंने लूज बटन लगाया। लूज बटन मतलब कि थोड़ा सा लंबा धागा छोड़ के इसमें बिल्कुल इस पर अटैच नहीं करा ताकि इसकी फिनिशिंग ख़राब ना हो। तो इस तरीके से ये लूज बटन ऐसे लगता है। अब देखो बटन लगा के कितना सुंदर लग रहा है। फिर मैच का बटन भी मिल गया मुझे एक वाइट कलर में। अब मैं इसे धागे को पक्का कर लेती हूँ और यहाँ खुला भी दिखे और गला देखो कितना सुंदर बैठा हुआ है। तो आपको अगर ये ऐसा नहीं बनाना है तो 95, 96 फंदे ज़रूर डालिए पतली ऊन में, मोटी ऊन में तो 90 फंदों से भी हो जाएगा। तो मेरे 92 फंदे हैं।
तो देखो मैंने इस तरीके से, अब बच्चे का गला ज़्यादा खुला भी नहीं दिखेगा और स्वेटर की गेटअप देखो गले से ही आती है, इसलिए मैं बार बार कहती हूँ कि स्वेटर का गला बहुत अच्छा बनना चाहिए। स्वेटर कैसे भी बना हो, किसी भी कलर में बनाओ तो गला अच्छा हो तो आप खुद ही देख लीजिए किस तरीके का बना हुआ है। थैंक यू, लाइक शेयर ज़रूर करना और बस सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। थैंक यू. तो स्वेटर तो तैयार हो गया। तो बाजू में बता दूं कि अगर आपको इस तरीके से भी डालना है डिज़ाइन तो मैं ये दिखा देती हूँ आपको कि जैसे हमने ये बनाया, फिर ये बनाया, फिर ये बनाया, ठीक है। अब ये बनाया तो ये एक फूल बन गया, एक डायमंड की तरह ये फूल बन गया। तो हमने ये बनाया तो मैंने यहाँ पे बीच में दो प्लेन सिलाई लगा दी थी। इसको अगर नहीं प्लेन सिलाई लगाते हो तो इसके साथ ही आप चार यहाँ पे ये वाला इधर बन जाएगा और ये वाला इधर बन जाएगा, ऊपर इस तरीके का ऊपर एक आ जाएगा। तो ऐसे भी आप बना सकते हो, इस तरीके के भी बना सकते हो। तो मैंने अलग-अलग बनाए तो आपका इसी में ही हो जाएगा, ये नहीं बनाना पड़ेगा। यहाँ पे ये इधर आ जाएगा और ये वाला इधर आ जाएगा, ये वाला इधर आ जाएगा। तो जैसे ये बना हुआ है ऐसे, तो इसी तरीके से इसमें दो इधर बन जाएंगे और एक बार इधर बन जाएगा। तो मैंने दो सिलाई प्लेन लगाई है बीच में, तो प्लेन नहीं लगाना चाहोगे तो प्लेन नहीं लगा सकते हो, तो कोई बात नहीं, आप इस तरीके से बना लो। और ऐसे बनाना है तो थोड़ा सा और गैप करके और थोड़ा सा गैप देख के कि मैंने सिर्फ यहाँ पे दो सिलाई बनाई, तो आप चार सिलाई के बाद भी बना सकते हो। आप अपना डिज़ाइन अपने पसंद के हिसाब से बना सकते हो। तो देखो इस तरीके से। तो बाकी आपको देखो डिज़ाइन तो अच्छा लग रहा है, सुंदर लग रहा है, आप ज़रूर कोशिश करोगे। और मैं सोच रही थी बटन नहीं लगाऊंगी, लेकिन मैंने बटन यहाँ पे, यहाँ पे मैंने बटन लगा दिया, अच्छा लग रहा है, सुंदर लग रहा है बटन के भी। और खोलना चाहो तो इस तरीके से खोल के भी रख सकते हो, और वैसे तो लगा ही लो तो ज़्यादा ही अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे देखो मैंने एक ही सिलाई बुनी थी, फंदे उठा के एक सिलाई बुनी थी, दूसरी सिलाई में मैंने फंदे बंद कर दिए थे, फिर मैं इसको राउंड में बना के लेके आ गई थी। तो इस तरीके से ये बटन मैं सोच रही थी बटन नहीं लगाऊंगी, खुला रखूंगी, लेकिन अब मैंने लगाया दिया इसमें बटन। पहले मैंने वीडियो में बताया था मैं बटन नहीं लगाऊंगी, लेकिन मैंने ये लगा चुकी हूँ बटन। तो आप इस तरीके के बना सकते हो, और बाकी आपकी इच्छा, आप कैसे कैसे बनाना चाहते हो तो ये आपके ऊपर है। Thank you.